नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar समेत देश भर में प्रदूषण एक बड़ी समस्या है। यही कारण है कि Bihar समेत देश भर में प्लास्टिक बैग के कारण बढ़ते प्रदूषण को रोकने के इरादे से ही प्लास्टिक के इस्तेमाल पर रोक लगाए जाने की तैयारी हो रही है, लेकिन लोग फिर भी सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। यही कारण है कि तमाम रोक के बावजूद प्लास्टिक का धड़ल्ले से इस्तेमाल भी हो रहा है और प्रदूषण भी बढ़ता जा रहा है। हालांकि इन सब के बीच अब Bihar सरकार ने प्लास्टिक से उत्पन्न होने वाले प्रदूषण के रोकथाम के लिए नया रास्ता निकाला है, जिसके तहत Bihar में प्लास्टिक से सड़क बनाने की तैयारी Bihar सरकार कर रही है। यानी कि अब आपके घर से निकले polythene का इस्तेमाल सड़क निर्माण में किया जाएगा। इसको लेकर हर घर से निकलने वाले polythene बैग का संग्रह करने की तैयारी हो रही है, जिसकी शुरुआत Bihar के भागलपुर शहर से होने वाली है। जानकारों की माने तो शहर में सड़क निर्माण में प्लास्टिक का इस्तेमाल किए जाने को लेकर रोजाना 250 मीट्रिक टन के करीब 225 किलोग्राम प्लास्टिक कचरे की मात्रा रहती है। पर्यावरण के लिए खतरनाक बन रहे प्लास्टिक उत्पादों से निपटने की तैयारी नगर निगम ने भी कर ली है। इसको लेकर नगर निगम के प्लास्टिक कचरे का प्रबंधन की जिम्मेदारी निजी कंपनी को सौंप दिया गया है। सब कुछ सही रहा तो दिल्ली और वाराणसी में काम कर रही सिंगापुर की फुल सर्कल कंपनी राज्य के भागलपुर में अगले महीने यानी दिसंबर से काम शुरू कर देगी। यानी कि अब शहरवासियों को प्लास्टिक और कैरी बैग को कूड़ेदान में फेंकने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि छह रुपए प्रति किलोग्राम की दर से कंपनी इसे खरीदेगी। प्लास्टिक मुक्त शहर अभियान के तहत ही इस काम को भी किया जा रहा है। इस विशेष योजना के तहत घर घर जाकर कंपनी के प्रतिनिधि कचरे को इकट्ठा करने का काम करेंगे। इन वार्ड में एक कंपनी का काउंटर होगा जहां लोग प्लास्टिक जमा कर सकेंगे, जिसके बाद इसके रिसाइकल बैंक का नाम इसे दिया गया है। सरकार की यही योजना है कि शहर में बिखरे पड़े प्लास्टिक का इस्तेमाल सड़क निर्माण में किया जा सके। प्लास्टिक सामग्री को सीमेंट भट्टों, अपशिष्ट को ऊर्जा संयंत्रों और ईंधन संयंत्र के साथ रिसाइकल योग्य प्लास्टिक कचरे को प्रोसेसिंग प्लांट में भेजा जाए, जिसके बाद बंडल तैयार करने का काम भी किया जाएगा। इसके लिए ऑटोमेटिक और हैंड बेलिंग मशीन स्थापित होगी। खुशी की बात यह है कि अगर भागलपुर शहर की यह योजना रंग लाती है तो जल्द ही इस पूरे Bihar में इसे लागू किया जाएगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।